तो जो यहाँ पर पहला प्रेशन पूछा गया है होनहार बीरबान के होत चिकनेपात कहावत का क्या अर्थ है तो यहाँ पर इसका अर्थ होगा बच्पन से बड़पन का संकेत देना इसके लिए कहा चाता है होर्हान होनहार बीरबान के होत चिकनेपात आगे है बिनु पग चले सुने बिनु काना है पंक्ती में कौन सा अलंकार है तो यहाँ पर जो अलंकार रहेगा तो यह हो जाएगा बिभाबना अलंकार पंक्ती है बिनु पग चले सुने बिनु काना आगे है चटिका का तद्वव क्या होगा तो जो चटिका शब्द है इसका तद्वव हो जाएगा चीलिया अगला कोशन चोवन नियून का संदी विछेद क्या होगा तो यहाँ पर विकल्ब चार सही हो जाएगा नी जमा उन नियून अगला कोशन है 55 चितवन की छां के रचनाकार कौन होगे तो जो निवंद है चितवन की छां इसके रचनाकार हो जाएंगे बिद्या निवासमिश्र यहाँ पर बिकल्व दो बहुत सही हो जाएगा अगला है 56 इसमें पूचा गया है सिद्धों की कितनी संख्या मानी जाती है तो जो सिद्ध थे इनकी संख्या मानी जाती है 84 इसी परकार जो नाथ थे उनके बारे में विया को पताना है कि नाथों की संख्या कितनी मानी जाती है अगला स्तावन प्रशन है स्तावन जद्वी सुजाती सुलचनी सुबरन सरल सुबरित भुशन बिनुना विराजी कभीता बनीत अमीत ये जो पंक्ती है किस रचनकार की है तो ये पंक्ती हो जाएगी केशवदास की जो केशवदास है ये ऐसे कभी हैं जो रीतिकाल और भक्तिकाल के बीच की कड़ी माना जाता है कई कभी कई आलोच की ने मतलब रीतिकाल में नहीं गिनते जैसे उधारन के लिए अचारे रामचंदर शुकल इन्होंने इन्हें रीतिकाल के अंतरगत नहीं रखा है बाकी ये रीतिकाल के प्रमकभियों में से एक है जो इनकी पंक्ति है ये अलंकार के बारे में बताया गया है इसमें यह केश्वदास की पुंक्ती है इसे भी यादर कीगा यह भी महत्पून है कई बार प्रशन रिपीट होते रहते हैं इसलिए आपको प्रतिक प्रशन ध्यान प्रवक देखना है हाँ दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब और शेक केजिएगा अगला कोशन अठाबन नील देवी के रचनाकार कौन है तो जो नील देवी नाटक है इसके रचनाकार हो जाएंगे भारतिंदू हरिश्चंदर यह जो नाटक है हिंदी साहित्ते के आरम भी काल में लिखे गए हैं यह नाटक इसलिए यह भी महत्पुन हो जाते हैं नाटकों में अगला कोशन है में उनका आदर्श कहीं जो भी अथा ना खोल सकेंगे पूछेगा जग कि तुपिता का नाम ना बोल सकेंगे जो यह पंगती है बतानी है किसकी पंगती है तो यह पंगती हो जाएगी रामधारी सिहन दिन करकी और यह पंगती ली गई है रश्मी रथी से हो जाएगी केषवदास की बिकल्पचार स्चाहिभुलाति क्यों ह token है इंका जो प्रिचना कारह में प्रथमИजα कारूम जाता है और इनूंजी प्रथमूमें कनादाने sav氮 अगला कोशने जहांगिर जस्चंद्री का किस कभी की रचना है तो ये रचना हो जाएगी केशवदास की बिकल्ब चार सही हो जाएगा अगला कोशने हंस जवाहिर किस कवी की रचना है तो जो रचना है हंस जवाहिर ये हो जाएगी आपके कासिम शाह की रचना और जो कासिम शाह है इनका समय है सुफी का बेधारा से अर्थात भक्ति का बेधारा से इनका सबंद रहा है अगला कोशन है चित्रा बली किस कभी की रचना है तो चित्रा बली भी हो जाएगी उस्मान की रचना और यह भी सुफी कापयधारा के अंतरगत आने वाले प्रसिद कभी हैं अगला कोशन है यहाँ पर 64 में पूछा गिया है चिंतामनी त्रिफाटी ने चिंतामनी त्रिफाटी से कौन सी बिद्वान रीति ग्रंतुं की परंपरा की शुरुवात मानते हैं तो जो चिंतामनी त्रिफाठी थे इन से मानते हैं अचारे रामचंदर शुकल, अरृति का प्रमपराक का प्रारंब अगला कोशन है यहां से एक कोशन छोड़ेता है आपको बताना है कि जो अचारे रामचंदर शुकल थे उनके जो हिंदी साहित्य का इतियास से इसका प्रत्म प्रकाशन हुआ था 1929 में उसके 35 में संशोदन किया गया था इनके हिंदी साहित्य के इतियास में तो वो आपने बताना है कि कव किया गया था उसके तितिया आपको बतानी है अगला कुशने 65 लिखकर लोहित लेख डूब गया दिनमणी अहा व्यों सिंदू सखी देखे तार के बुदूद रहा तो यहाँ पर जो यह पंक्ती है इसमें परिक चंद के बारे में बताना है कि कौन सा चंद है यहाँ पर तो यहाँ पर चंद होगा सोठा विकल पर यहाँ पर सही हो जाएगा अगला कुशने सुमेलित करने वाला एक तरफ लेखक है और दूसरी तरफ रचनकार तो बताना है आपको कि यह लेखक की रचना कौन कौन सी हो जाएगी तो यहाँ पर जो अमरी तरह है इनकी रचना हो जाएगी कलम का सिपाही एक कागर उसके पर चाते बिशनु परभाकर इनकी रचना हो जाएगी अबारा मसीह 2 का ग इसके पर शायऽ है मदन गोपाल इनकी रचना हो जाएगी कलम का मजदूर 3 का ग इसके पर शायव है शिवराणी देवी ये हो जाएगी प्रेमचन्द घर में तो इसका हो जाएगा 4 का ख इस परकार जो यहाँ पर कूट दो है यह सही हो जाएगा यहाँ पर थोड़े से तथी आपको फिर से बता देता हूँ जो अमरी तरहे थे यह प्रेमचंजी के सुपुत्तर थे और जो शिबरानी देवी थी यह इनकी धर्मपत्नी थी इसे भी याद रखेगा जो रचनकार और रचना इनको फिर से बता देता हूँ अमरी तरहे की रचना हो जाएगी कलम का सिपाही बिश्नुपरभाकर की हो जाएगी अबारा मसी donation ये बहुत ज्यादा प्रशन बूचा जाता है कि जो अबारा मसी ये कित की रचना है ये विशुन प्रभाकर की रचना है इसके पहशाद है मदन गोपार इनकी रचना हो जएगी कलम का मजदूर अंत में है शिवरानी देवी इनकी रचना हो जएगी प्लेम चंद घर में आगे भी सुमेलीद करने वाला प्रशन है तो चलिए सुमेलीद करते हैं कहانी हो जाएगी रामचंदर शुकल की इसे याद रखेगा महत्पुन पश्ने ग्यारा वर्ष कास में रामचंदर जी की कहانी हो जाएगी अगला है तुलाई वाली तो यह कहानी हो जाएगी बंगमहिला की इस परकार जो यहाँ पर बिकल्प ए है बिल्कुल सही हो जाएगा अगला कोशन है 68 जिस भाषा का साहित्य वे पढ़ते हैं और जिस भाषा का बेवार करते हैं वह नकली भाषा है लोग भाषा नहीं तो जो यह उकती है बतानी है किसकी उकती है यह हो जाएगी अचारे रामचंदर शुकल की उक्ति या कथन अगला कोशन है यहाँ पर निमलिखित पद्याशों को पढ़कर 69 से लेकर 70 तक के उत्र हमें देने है 69 से 70 तक तो जो यहाँ पर पद्याश है छोड़ दुरूमों की मृदुचाया तोड़ प्रकृति से भी माया बाले तेरे बाल जाल में कैसे उल्जादून लोचन छोड़ अभी इस जग को जो यह पद्याश है यहाँ पर बताना है कि इसके जो प्रशन बन रहे है उप्रियुक्त काबे पंक्तियों के मूल में है तो यहाँ पर जो मूल होगा इस पद्याश का तो यहाँ पर प्रकृति प्रेम के बारे में बताया गया है 69 का से ही भी कल्प दो हो जाएगा अगला है 70 उप्रियुक्त पंक्ति किसकी है तो जो पंक्तिया है बतानी है किसकी है तो ये पंक्तिया हो जाएंगी सुमित्रा नंदन पंत की जो पंत जी थे ये च्छायवाद के प्रमुख स्तंबो में से एक माने जाते ही अगला कोशन है 71 राम और लक्षमन दश्टत के पुत्तर थे इस बाक्य में और है इसका बताना है कि और क्या है इस वाक्य में तो ये हो जाएगा समुचे बोधक चार बिकल्प सही हो जाएगा अगला कोशन है 72 इसमें पूछा गया है निमिलखित में से तत्सम तदभव का यूगम नहीं है तो यहाँ पर हो जाएगा बिकल्प A चक्चू, आंक, निद्रा, निंद, गृत, गृ अगला कोशन है 73 बृद्धी संदी का उधारन बताईए तो ये हो जाएगा बिकल्प दो एक एक अगला कोशन है 74 इसमें पूछा गया है अबदी का विकास किश अपवर्वन्च से हुआ है तो ये हो जाएगा अर्दमागदी से यहाँ पर सही बिकल्प 2 हो जाएगा अगला कोशन है 75 इसने में पूछा गया है निमिलखीत में से सही का बिकल्प चुने तो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा बिकल्प 4 जो उदंत, मार्टन, पत्त था ये कलकत्ता से प्रकाशित होता था और 1826 में प्रकाशित हुआ था प्रतमतह अगला कुछने 76 बिद्यापती की रचनाएं कौन-कौन सी हैं तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा बिकल्प 3 किर्ती लता, किर्ती पताका और भूप परिक्रमा ये तीनों ही रचनाएं बिद्यापती की हैं अगला कुछने 77 अच्छारे रामचन दर्शुकल ने रिति काल का समय माना है तो यह माना है 1700 से लेकर 1900 संबत तक इसके परिशात कई वारी ये प्रशन पर पूछा जाता है जो रामचन दर्शुकल थे इनोंने आधुनी काल का समय क्या माना है तो यह माना है 1900 से लेकर अब तक और सभी को जितने भी इनके चार काल करम है किस परकार से रखें उनके बारे में भी बता देता हूँ जो आधि काल था इसका माना है 10.50 से लेकर 13.00 तक और भक्ति काल का माना है 13.00 से लेकर 1700 तक और जो रिति काल का माना है 1700 से लेकर 1900 तक और जो आधुनी काल का 1900 से लेकर अब तक इसे भी आपको याद रखना है, यह संबत में होगा अगला कुशन है, 78, भाषा के मानकी करन का समन्द भाषा के किस रूप से है तो यह होगा, लिखित से बिकल्प एक यहाँ पर सही हो जाएगा अगला है 79, बुंदेली किस उप भाषा सुमू की बोली होगी तो यह हो जाएगी, पश्चमी हिंदी की यहाँ पर बिकल्प दो सही हो जाएगा अगला कुशन है 80, इसमें पूछा गिया है, पश्चमी हिंदी का उद्वब अपवरणश्ट के किस रूप से हुआ है तो यह हो जाएगा, श्चमी से सही बिकल्प यहाँ पर दो हो जाएगा अगला कुशन है, श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भगती है यह कतन किसका हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, आचारे रामचंदर शुकल का याद रखे गिया, क्या कतन है, श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भगती है कतन है, अचारे रामचंदर शुकल का यह इनके निवंद संग्रे से लिया गया है, कतन अगला है 82, रिती मुक्त काब्यधारा की विशेष्टा नहीं है तो यह होगी, यह रिती कर्म परधान काब्यधारा है, यह गलत कतन हो जाएगा यह इनकी विशेष्टा नहीं होगी, जो बागी विशेष्टा है उनने देख लेते हैं यह बाप परधान काब्यधारा है, सही हो जाएगा ये रूडियों से मुक्त काब्य है तो ये भी सही हो जाएगा ये आंतरिक अनुभूतियों का काब्य है तो ये भी सही हो जाएगा अगला कोशन है 83 हिंदी में कठिं काब्य का प्रेत किस कभी को कहा गया है तो ये कहा गया है केशिवदास को विकल्ब चार सही हो जाएगा अगला कोशिन है 84 प्रभु जी तुम चंदन हम पानी जाकी अंग अंग बास समानी तो जो ये पंक्ती है किसकी है तो ये पंक्ती हो जाएगी रैदास की तो यहां से आपके लिए दूसरा प्रशन छोड़ देता हूँ आपको बताना है रैदास किस संपरदाय के या किस प्रभु के भगत थे अगला कोशने 85 रामचरी तमानस की भाषा क्या है तो जो रामचरी तमानस की भाषा हो जाएगी ये हो जाएगी अब दे और ये किस की रचना थी ये थी महात्मा तुलसिदास की रचना यहां पर आपके लिए एक और प्रशन छोड़ देता हूँ कि जो पद्माबत महा काबे था किस का था ये पद्माबत महा काबे और इसकी भाषा क्या थी चलो बता देता हूँ इसकी बाष़ा तो हो जाईजी अब धी पर इसके रचनाकार का नाम आपको बताना है कि क्या है इसके रचनाकार का नाम अगला कोशन है 86 चंदरवदन शव्द में समास है तो यह हो जाएगा करम धालिया तीन विकल्ब सही हो जाएगा अगला कोशिन है 87 राजपुतर शब्द में समास है तो जो राजपुतर शब्द है इसमें समास हो जाएगा तत्पुर्ष समास तो गाइज यहाँ पर आप हमारी टीम द्वारा लॉंच कीगी पीडियाफ को भी ले सकते हो यह जितनी भी पीडियाफ हैं यह सभी उतकरिष्ट श्रेनी की है इनमें सिर्फ उन्ही प्रशनों को शामिल किया गया है जो पिछली प्रिक्षाओं में पूछे गये हैं इस नजरेये से यह आपकी आगामे प्रिक्षा के लिए बहुत ही लाबदाइक होने वाली हैं यहाँ पर आपको दो पीडियाफ दी जाएंगी इनमें जो पहली होगी उसमें आपको दस मौक टेस्ट दे जाएंगे यह सभी बहुत ही अच्छे होंगे और जो दूसरी होगी इसमें आपको एकजार प्लस बन्लाइनर प्रिशन मिलेंगे अगला कोशन है 88 इसमें पूछा चाहिए क्योंकि अपनी इस गरहन शकती से हिंदी अपनी व्रिद्धी कर रही है यह र्यास नहीं है उप्यक्त अब्तर zwartinka उप्यक्त क्या होगा तो इसका जो उप्यक्त शिर्शक होगा तो यह होगगा हिंदी जिवन भाषा है तो यहां से दोस्तों आको दिहान प्रुप इसी प्रकार ये निरंतर अंग्रेजी से भने शब्द ग्रहन कर रही है ये इसके दोश है या गुण तो दोस्तों ये इसके गुण है दोश नहीं इसलिए आपको यह याद रटना है प्रतिक परशन को आपने अच्छी तरह से समझना है तब ही जाकर आपको इसका फाइदा मिलेगा अगला कोशने 89 इसमें पुछा गया है समाज में हरीजनों की समस्यां को चितरन प्रेमचन जी ने किस उपनियास में किया है तो ये किया है करम भूमी नामक उपनियास में बाकी निर्मला, गवन और प्रतिग्या ये भी इनके ही उपनियास थे इनको भी आपने याद रखना है अगला कोशन है 90 इसमें पुछा गया है सिद्गवी, सरहप्पा और किस नाम से जाने जाते थे तो ये जाने जाते हैं सुरोजबजर और राहुलबदर इतियादी नाम से भी अगला कोशन है 90 इवन विशिष्टा द्वैतबाद सिद्धान्त के प्रवर्टक अचारे कौन थे तो ये थे रामानुजचारिय जो रामानों जो चारिये हैं इन्होंने विशिष्टा द्वैत सिद्धान्त का प्रवर्टक किया है तो इसे याद रखेगा इसके प्रश्चार कई वार ये भी पूछा जाता है कि जो बलवाचारे थे इनके द्वारा कौन सा संपरदाय चलाई या था ये चलाई गया था शुद्धा द्वैत बाद और जो शंक्राचारे थे इनके द्वाराज चलाई गया था अद्वैत बाद इसको भी आपने याद रखना है ये भी कई वार प्रिक्षा में पूछा जाता है जो कुंबन दास थे ये अश्ट शाफ के प्रमुक कभियों में से एक माने जाते है कई वार ये प्रिशन भी बनता है कि जो अश्ट शाफ की स्थाबना किस नहीं की थी तो ये की गये थी बलवाजा रहे कि ये पुत्तर बिठन नात के द्वारा आपको एक प्रिशन और छोड़ देता हूँ आपको बताना है कि जो बिठन नात है इनके स्पुत्त का क्या नाम था ये भी प्रसिद कभियों में से एक माने जाती है अगला कोशन है 92 इसमें पूछा गिया है बिठेशी शब्दों में से कौन सा शब्द अर्वी भाषा का नहीं है तो यहाँ पर कुछ बिठेशी शब्द दिये गिये हैं इनमें से एक शब्द ऐसा है जो अर्वी भाषा से नहीं लिया गिया है तो उसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा वो शब्द है तो वो हो जाएगा आपका बिकल्प ए बेगम बाकी दफ्तर, अखवार और और औरत ये तीनों ही अर्वी भाषाओं के शब्द है इनको भी आपने अच्छी तरह से याद कर लेना है क्योंकि आपकी ये प्रिक्षाओं में पूछे जाते हैं कि कौन से शब्द बिदेशी है, कौन से देशज है, कौन से तदसम है, कौन से तदभवद है ये शब्द आपको याद करना है, यहां से आपको प्रशन बनता है अगला कोशने बिदेशी भाषाओं से आए शब्दों में से कौन सा शब्द फार्सी का नहीं है तो जो दिये गए बिकल्पों में से फार्सी का शब्द नहीं होगा तो वहोगा बिकल्प तीन सी फारिश बाकी गुलाब, सलाम और खुदा कौन कौन से? गुलाब, सलाम और खुदा ये तीनों ही फार्सी भाषा के शब्द है अगला कुशन है 94 इसमें पूछा गया है लोकाईतन के रचनाकार कौन थे? तो परसिद रचना है लोकाईतन इसके रचनाकार थे सुमित्रा नंतन पंत जो पंत जी है इनके द्वारा लोकाईतन नामक महाकाब्य की रचनाकी है कई बार ये प्रशन भी पूछा जाता है कि लोकाईतन का महानाई कौन था? तो ये महात्मा गांदी जी पर अधारित महाकाब्य है यहां से आपको एक और प्रशन बता देता हूँ कि जो जैशंकर परसाल, सुमित्रा नंतन पंत सुरिकांत, त्रिपाटी न्याला और महादेवी बर्मा ये चार थे आपके चायवाद के अधार स्तंब चार अधार स्तंब के तौर पर ये चार जाने जाते हैं अगला कोशने चानवे, इसमें पूछा गिया है श्रिंखला की कडियां की लेखी का कौन है तो ये रचना हो जाएगी महादेवी बर्मा की कौन सी रचना है इसमें पूछा गिया है अगला कोशन है 96 में पूछा गिया है निशिद का बिलोम क्या होगा तो निशिद का बिलोम हो जाएगा बीहित बिकल्प ए सही हो जाएगा यहाँ पर अगला कोशन है 97 इश्वरदास किस कापेधारा के कवी हैं तो जो इश्वरदास थे तो ये थे आपके रामभक्ति कापेधारा के कवी कई-कई वार प्रिक्षाम आपने देखा होगा कि प्रेमाश्री शाखा के अर्थात सूफी कापेधारा के अंदरगति इनकी रचनाएं भी आती हैं पर इनको रामभक्ति कापे के अंदरगति ही माना जाता है आगे है 98 उतकर्ष का विशेशन क्या होगा तो जो उतकर्ष का विशेशन हो जाएगा तो यह हो जाएगा उतकरिष्ट विकल्प दो यहाँ पर सही हो जाएगा अगला है 99 नर्जमा इंदर नरेंदर में संदी है तो यह हो जाएगी गुन संदी बिकल्पी यहाँ पर सही हो जाएगा अगला कोशन है 900 इसमें पूछा गया है जो सिदिया पूरा किया जा सके उसके लिए एक शब्द बताईए जिसको हम पूरा कर सकते हैं उसके लिए क्या शब्द बनता है जो उप्युक्त होगा बिकल्पों के नुसार तो वो हो जाएगा साध्या साध्या उससे कहा जाता है जो सिदिया पूरा किया जा सके अगला है 101 तो यहां से दोस्तों मुझे एक प्रशन यादा रहा है कि जो साध्या से एक कवीता है तो आपने बताना है कि यह किस की कवीता है तो दोस्तों जितने भी प्रशन में आप से पूछ रहा हूं इन सभी के उत्तर आपको देने हैं उक्त पंक्तियां किस संपादक के किस पत्तर में लिखी जाती थी तो सरसे पहले तो याद रखना है आपको कि ये पंक्तियां किस संपादक की है तो ये है परताब नायन मिश्र की और किस पत्तर में लिखी जाती थी ब्रामन में लिखी जाती थी ये पंक्तियां उसमें लिखी जाती थी जब अधिकतर जो ब्रामन पत्तर के पाठक होते थे पत्तर का तो ले लेते थे पर उसका पे नहीं कर पाते थे बिल को इसलिए उनको समझाने के लिए ये परताब नाइनमिशन ने लिखा था कि कृपया अब अपना मास का जो आपका हो जाएगा अनाबर्त तो विकल्प ए सही हो जाएगा अनाबर्त अगला है एक सो तीन कविता बली में तुलसिदास ने किस रूप में कथा का बंडन किया है तो ये किया गया है मुक्तकों के रूप में याद रखेगा जो कविता बली रचना है ये मुक्तक है और जाना जाता है अगला कोशन है 104 भेजे मन भावन के उद्धव के आवन की सुधी प्रज गामवनी में पावन जवें लगी इस पंक्ति के रिशनाकार कौन होंगे तो ये होंगे जगना दास रतना कर तो ये ली गई है ब्रमर्गीत से पंक्ति अच्छी पंक्ति है दोस्तों य कल्पतरू रचना है किस प्रकार की रचना है तो ये हो जाईगी सर्वांग निरुपक रचना सर्वांग निरुपक से मेरा तातपड़ी है इसमें आपको अलंगकार रस इत्यादी सभी चीजे मिल जाएंगी इसलिए इन्हें सर्वांग निरुपक कहा जाता है अगला है 106 सुर्यकान त्रिपार्टी निराला रचित अपसरा क्या है तो यह एक उपनियास है क्या है उपनियास कौन सी रचना अपसरा और यह रचना किसी है निराला जी की अगला कोशन हो जाएगा यहाँ पर 107 इसमें पूछा गया है प्रकाशन बर्ष के अनुसार निमिलखित मेंसे एक गलत है तो यहाँ पर जो गलत बिकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा बिकल्प दू करम भुमी का प्रकाशन 1922 में नहीं 1933 में होता है इसलिए बिकल्प दो गल्प हो जाएगा बाकी विकल्प एक रंगभुमी 1925 सही है निर्मला 1927 सही है और प्रेमाश्रम 1922 सही होगा अगला कोशन है रामकुमार बर्माकृत बादल की मृत्यू किस बिदा की रचना है तो ये हो जाएगी एक कांकी विकल्प चार सही हो जाएगा इसके पश्चात आपको याद रखना है कि जो बादल की मृत्यू है किसकी रचना है रामकुमार बर्मा की अगला कोशन है ठेले पर हिमालिय के लेखक कौन है तो जो रचना है ठेले पर हिमालिय ये दरंबिर भारती की रचना हो जाएगी अगला है निमलिखित में से कौन सा शब्द पूलिंग नहीं है तो जो जीव है ये पूलिंग नहीं होगा बाकी आयोजल, खटमल, अकाल की तीनों ही शब्द पूलिंग हो जाएंगे सिवाए जीव के अगला है 111, फोर्ट बिलियम कॉलेज की स्थाबना कहां हुई थी, तो ये हुई थी कलकत्ता में, विकल्प चार यहां पर सही हो जाएगा अगला कोशने नामदेब का जर्म कहां हुआ था, तो जो नामदेब का जर्म माना जाता है, ये महराश्टर में माना जाता है अगला कोशने 113, मैथिल कोकिल को जाना जाता है, तो बताना है कि मैथिल कोकिल किस कभरी का अन्या नाम है, तो ये विध्यापती का अन्या नाम है अगला कोशन है 114 प्रतियक देश का साहित्य वहां की जनता की चित बृत्ती का संचित प्रतिबिंब होता है तो ये कतन किसका है तो ये हो जाएगा अचारे रामचंदर शुकल का कतन अगला है 115 निमिलिकित में से बवानी परसाद मिशर की रचनाई कौन सी हैं तो यहाँ पर जो बिकल्प D हो जाएगा सही हो जाएगा गीत फ्रोश, कमल के फूल, सत्पूडा के जंगल ये तीनों ही रचनाई बवानी परसाद मिशर की हैं अगला कोशन है करम का भोग, भोग का करम, यही जर का चेतन आनंद पंक्तियां किस कब्यकृती से उद्रित हैं, तो यह हो जाएगी कमाईनी से कमाईनी जैशंकर परसाद का प्रसिद महा काप्या है अगला प्रशन है आपके लिए, आपने बताना है कि जो कमाईनी है, इसमें कितने सरगों का जिक्र किया गया है अगला कुशन है 117 तो ये पंक्ती हो जाइए साकेत की कई बार ये प्रशन भी बनता है कि साकेत महा कबे का प्रकाशन कव किया गया था तो 1931 में किया गया था अगला कोशन है 118 रांगई रागव के उपनियास कब तक पुकारों के केंदर में क्या है तो इसमें जरायाम पेशा नटों की जिन्दगी के वारे में बताया है कब तक पुकारू उपनियास में जो की रांगे रागव का है अगला कुछने रामधारी सीहं दिनकर की पहरी रचना कौन सी है तो यह हो जाएगी रेनू का बिकर्पदो सही हो जाएगा बाकी प्रणबंग, रश्मीरथी और हुंकार ये चारों ही रचनाएं दिनकर जी की है अगला कुछने 120 निमिलखित में से एक गजनन्द मादम मुक्तिवोध ने नहीं लिखा है तो क्या कौन सा होगा नहीं लिखा होगा जो उन्होंने तो ये हो जाएगा बिकल्प डी, साहित्यकार और उसका परिवेश बाकी नए साहित्यका सौंदरी शास्तर, एक साहित्यक की डाइडी, नए कविता का आतम संगर्ष, ये तीनों ही रचनाएं मुक्तिवोध जी की है अगला है, प्रियाग राज संग्या की दिष्टी है, तो ये हो जाएगी ब्यक्तिवाचक संग्या, प्रियाग राज में ब्यक्तिवाचक संग्या दी गई है अगला कोशने निमलिखित में से एक सुमिलित नहीं है तो यहाँ पर जो बिकल्प दो है ट का उचारन दंत से नहीं होता है तो सही बिकल्प यहाँ पर दो हो जाएगा ट का ट का उचारन मुर्धा से होता है बाकी सभी बिकल्प सही हो जाएगा कलब उष्ण ने 124 तो यहां पर पुछा गिया है निमली खित में से एक सुमेलित नहीं होगा तो यहाँ पर जो बिकल्ब ए है ये सुमेलित नहीं होगा क्योंकि जो ब्रामन पत्र का प्रकाशन या संपादन शिब नरायन मिश्र के द्वारा नहीं किया गया है ये किया गया है परताप नरायन मिश्र के द्वारा बाकी सभी बिकलब सही हो जाएंगे सरस्वती का किया है महावीर प्रसाद्विवेदी के दौरा नवजीवन का किया गया है महात्मा गान्ती के दौरा हिंदी परदीव का किया गया है पारकृष्ण भट के दौरा आगे है सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब प्रार्म किया गया था तो ये किया गया था सन 1920 में इसके प्रशात है 1926 11 बर्श कास में कहानी के लेकर कौन है तो ये हो जाएगा विकलतीन रामचंदर शुकल तो दोस्तों इससे पहले एक प्रशन आया था सुमेल मिलान करने वाला उसमें ये प्रशन पूछा था अगर आपने कभी प्रिक्षा में ध्यान प्रशन को पढ़ा होता तो आप इसको ठीक कर सकते या कभी आने वाली प्रिक्षा में भी अगर आप प्रशन पत्रों को ध्यान प्रशन को पढ़ते हो तो इस प्रकार से देखो जैशिंकर प्रसाद सबसे पहले निराला उसके परशाद पंत उसके परशाद और महादेवी वर्मा सबसे अंत में जो जैशिंकर परशाद का जनम था तो ये था 1889 निराला का था उन्हें अठारा सो सतानवे पंत का है अठारा सो निनानवे और महादेवी बर्मा का है 1907 के आसपास इसे याद रखेगा महतपुन है यह भी अगला कोशने जगमोंसियं किस यूग के रशनाकार है तो जो ठाकुर जगमोंसियं हैं तो ये थे भारतिन देव यूग के रशनाकार अगला कोशने 139 चायवाद का अर्म माना जाता है तो ये 1918 इस भी में माना जाता है अगला कोशने भक्तमाल के रशनाकार कौन है तो ये हो जाएंगे नावादास अगला कोशने 131 विदेशी शब्दों में से कौन सा शब्द पुर्थकाली भाषा का नहीं है तो यह हो जाएगा साइकिल यह पुर्थकाली भाषा का नहीं होगा बाकी बिसकुट, तौलिया और पादरी यह तीनों ही शब्द पुर्थकाली भाषा के हो जाएंगे अगला कुछने The Modern Barnacular Literature of Hindustan इतियास ग्रंथ में क्या सपष्ट करने का प्रियास किया गया है तो इसमें किया गया है कभियों और लेकों का काल करमानुसार बर्गी ग्रंथ करते हुए उनकी प्रविटियों का उलेक विकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा अगला कुछने 133 उक्ति ब्यक्ति प्रक्रण एक अस्तियंत महत्पुन ब्याकर इंगरंथ है तो ये कथन किसने कहा है तो ये कहा है अचारे हजारी पर साथ द्विवेदी के द्वारा अगला कुछने 134 शुद्धा द्वैत सिधान्त के समर्थक अचारे हैं तो देखो दोस्तों ये प्रशन फिर से रेपीट हुआ इससे पहले भी ये प्रशन पूछा था मिलान करने वाले प्रशन में शुद्धा द्वैत सिधान्त के समर्थक अचारे थे बलवाचारे अगला कुछने अश्टचाव की स्थापना कभ हुई थी तो ये हुई थी पंदरा सो पैंसेट में और किसके द्वारा की गई थी तो ये की गई थी बिठर नाथ की द्वारा अगला कोशन है यहाँ पर निमिलिखित गद्धियांश पढ़कर 136 से लेकर 137 तक के उत्तर दे गद्धियांश इस परकार से है देखने, सुनने में आया है कि हिंदी जिनकी मातरी भाषा है उनमें बहुत से ऐसी हैं जिने हिंदी तर भाषियों के सामने हिंदी में बात करने में संकोच होता है इससे मा का अनादर होता है संसत में, बिधान मंडलों में ब्यापार में साधारन मुलाकात में ऐसे लोग अंग्रेजी का प्रियोग करके शायद शिक्षित होने का प्रमान देना चाहते हैं यह हीन भावना है हिंदी से प्रेम होने का प्रमान दीजिए आप अपनी अधिकारी से कह सकते हैं की हिंदी में बातें सुनने में आपको लाब है इससे हिंदी ग्यान बढ़ेगा आपकी जिज़क दूर होगी आपको हिंदी परदेश में रहना है और कारियाले से बाहर भी इससे आपके संपर्ग बिस्तित होंगे कारियाल्य में भी आप हमें और हमारे काम को समझेंगे तो कारिय को श्रता बढ़ेगी उप्रित कदियाश के अधार पर बताएं कि हिंदी का परयोग का लाब कहां पर है तो ये हो जाएगा बिकर्प्तिन सवी शेत्रों में घरेलू जीवर में, शिक्षिन कारे में और कारियाल्य में अगला है उप्रित कदियाश के अनुसार हिन भावना क्या है तो ये हो जाएगा हिंदी जानकर भी शिक्षित होने का परमान देने के लिए अंग्रेजी का बोलचाल में परयोग लाना आगी है 138 निमलिखित में से सही का प्रियोग करें तो यहाँ पर जो विकल्प एक है इसके अंतरगत होगा खर और गर ये दोनों ही सही होंगे खर में हैं दसमन तेल खर्च हो गया तो ये सही हो जाएगा गर में हैं धान कटिया तो ये सही हो जाएगे अगला है काट का अलू का अर्थ होता है बिलकल मुर्ख होना विकल्प एक सही हो जाएगा आगे है बह पाभर आटा लाया इस बाक्या में पाभर है तो ये हो जाएगा परिमान बाचक भिशेशन आगे है यरलव कू कहते हैं तो ये जो यरलव है इन्हें अंतस्त ब्यंजन कहा जाता है विकल्ब यहाँ पर सही हो जाएगा अगला कोशिन है 142 कौन सी दो द्भनियों को अयोग बहाग कहते हैं तो जो अनुस्वार और बिसर्ग है इन दोनों को ही अयोग बहाग कहते हैं याद रखीगा इसको भी आगे हैं 143, सब्त रिशी में कौन सी संदी होगी, तो यह हो जाएगे बिकल्ब तो गुन संदी अगला कोशन है 144, सदा जमा एव, सैदैब में कौन सी संदी होगी, तो यह हो जाएगे बिकल्ब चार ब्रिद्धी संदी अगला कुषण 145 निमलikit शब्दों में से कौन से शब्द स्ट्रीलिंग नहीं है? तो यह होगा प्रतीवेदन बाकी स्ट्रीलिंग होंगे अगला है 146 इनमें से कौन सी रचना जशंकर परसाद की नहीं है? तो यह हो जाएगी अनामी का, जो अनामी का है ये निराला जी की कृती है, परसाद जी की नहीं, बाकी कामाईनी, चंदरगुप्त और आंसू, ये जैशंकर परसाद की रचनाएं होंगी अगला कोशिन है, तुलसी दास, खंद काब्बे की रचनाकार कौन है, तो ये होंगी निराला जी अगला कोशिन हो जाएगा यहाँ पर, इन में से कौन चायवादी काब्बे की विशेशता नहीं होगी, तो यहाँ पर बैसे तो एक तरीके से देखा जाए, सभी ही चायवाद की विशेशताएं है प्रंतु हमें अच्छी तरह से देखना है, प्रिक्षा की द्रिश्टी से देखना है, तो यहाँ पर जो बिकल्प दो हो जाएगा, यह रथाथ वादिता, यह चायवादी काब्बे की विशेशता नहीं हो जाएगी, बाकी सब होंगे अगला है शेंशे की एक रात केरचनाकार कौन है, तो यह जगा बिकल्प चार नरेश महता अगला और अंती प्रशन है, आधे अधूरे नाटक के लेकक हैं, तो यह हो जाएगे बिकल्प दो मोहन राकिश दोस्तों इस वरकार से हमने इस प्रशन पत्र में 100 प्रशन डिसकस किया हैं, कहने तो केवल 100 प्रशन डिसकस किया हैं, पर जो हमने आपके अहस्मक्स तत्यर रखे थे, उसके हिसाफ से ये 1.500 से एक अम प्रशन नहीं होंगे तो ठीक है दोस्तों यहाँ पर अपने वीडियो को समाप्ट कर लेते हैं आप लोग वीडियो के अंतर बने रहें इसका बहुत है धन्यवाद